पाकिस्तानी महिला सीमा हैदर के भारत आने का मामला अभी सुर्खियों में ही है कि अब एक और ऐसा ही मामला सामने आया है इस बार एक भरतिय महिला अपने प्रेमी से मिलने पाकिस्तान पहुँच गई राजिस्तान की रहने वाली इस महिला का नाम अंजु है 34 वर्षिये अंजु की पाकिस्तानी व्यक्ती नसरुला से फेस्बुक पर दोस्ती हुई और फिर उसे उससे प्यार हो गया अंजु शादी शुदा है और दो बच्चों की माँ है अंजु का जन्म उत्तरब्रदेश के कैलोर गाउं में हुआ था और वो राजिस्तान के अलवर जिले में रहती थी वह अब अपने पाकिस्तानी दोस्त नसरुला से मिलने के लिए पाकिस्तान के खैबर पक्तुन खुआ के उपरी दीर जिले में है अंजु ने अब पाकिस्तान से अपना वीडियो जारी करते हुए कहा कि मैं जल्द ही भारत वापस लोटूँगी अंजु लीगल वीजा लेकर पाकिस्तान गई है बस ये रिक्वेस्ट है उनको परिशान ना करें प्लीज तो कुछ बात करनी है मुझसे बात करें मुझे कॉंटे कीजिए मैं लाइन पे हूँ हर टाइम मेरे पास तो ये बता कि गई थी कि जैपूर गई हूँ हमने कमपनियों में जो इस्टाव हैं सब पूछते थे हमने बता दी कि जैपूर गई है जैपूर गई है चला ये चला है कि लाहूर हूँ किसे पता चला है उप तो फ़ोन चाए था श्पोन प्रोश पंति एडियो को निख तनियुक्नी उस पर क्या अव उस पर हुछए कि मैं लहुर मैं सब को बता दिया हूँ वह म démocr Suffco को सब को सब कर अब अभि फ्य क का कर रहे हैं इसके वीजा के अबधी पूरी होने पर 20 अगस्ट को स्वधेश लोट जाएगी ये जानकारी अंजू के पाकिस्तानी मित्र नसरुल्ला ने भी सुमवार को दी नसरुल्ला ने इसके साथ ही अंजू से फ्रेम संबन्द होने की दावों को भी खारिच कर दिया नसरुल्ला ने कहा कि उसकी अंजू से शादी करने की कोई योजना नहीं है वहीं पाकिस्तान के दीर जिले के S.P. ने कहा कि 21 अगस्त को अंजू पाकिस्तान से वापस चली जाएगी हमने उनकी सुरक्षा में पुलिस तैनात की है इसी बीच धर्म को लेकर अंजू के परिवार वालों ने बड़ा दावा किया है अंजू के चचेरे मामा रोशनलाल के अनुसार अंजू ने ईसाई धर्म अपना लिया था और अभी भी वो ईसाई ही है अंजू की शादी अलवर में हुई थी उनके दो बच्चे हैं उनकी बेटी 11 साल की है और बेटा छोटा है उनके बच्चे अपने पिता के साथ भिवाडी में हैं अंजू से उनकी मुलाकात अपरेल में हुई थी